नमस्कार, मेरे साथ हैं कांग्रेस के जिलाध्यक्ष सुरेंद्र दादरी। सुरेंद्र दादरी हाल ही में HANUMANGARH के जिलाध्यक्ष बनाए गए हैं। विधानसभा चुनाव नज़दीक है और एक तरफ भाजपा जो है यहाँ से कल से परिवर्तन यात्रा निकालने जा रही है। परिवर्तन यात्रा जो भाजपा निकाल रही है, क्या कहना चाहेंगे आप?
परिवर्तन यात्रा के संबंध में बताने से पहले मैं आपका आभार व्यक्त करना चाहूँगा कि आपने अपने मीडिया के माध्यम से मुझे लोगों के रूबरू होने का मौका दिया। बहुत बहुत आपका स्वागत है। परिवर्तन यात्रा की जहाँ तक बात है कि पिछले पौने पाँच साल में जब से राजस्थान में अशोक जी गहलोत के नेतृत्व में कांग्रेस की सरकार तीसरी बार आई है और जो जन कल्याणकारी कार्य पिछले पौने पाँच साल में कोरोना की विपरीत परिस्थितियाँ डेढ़ साल तक रहने के बावजूद बीच में चुनाव भी आए, पंचायतों के, नगर पालिका के, आचार संहिता भी लगी, उसके बावजूद जो ऐतिहासिक कार्य हुए हैं उससे भाजपा बुखलाई हुई है। उनके पास कोई मुद्दा नहीं है। पहले उन्होंने एक जन आक्रोश यात्रा निकाली थी, लेकिन वो जन आक्रोश यात्रा बुरी तरह से उनकी फेल हुई। आपको मीडिया के साथियों को भी मालूम है। जन आक्रोश किस बात का, मैं पहले उस पर बात करूं। जन आक्रोश होता है जनता को, जनता में कोई आक्रोश होता तो जनता सड़क पे होती, लेकिन ये BJP तो चुनावी राजनीति के लिए, क्योंकि राजस्थान में इस दफ़ा विपक्ष नाम की कोई चीज़ है ही नहीं। माननीय मुख्यमंत्री जी अशोक जी गहलोत भी बार बार कहते हैं लोकतंत्र के अंदर विपक्ष मजबूत होना जरूरी है, लेकिन इस दफ़ा राजस्थान में हम देख रहे हैं विपक्ष के नाम पे भाजपा पूरी तरह से फैल हुई है, विपक्ष है नहीं। अब जैसे चुनाव नज़दीक आ गए, माननीय अशोक जी गहलोत की जन कल्याणकारी योजनाएं, जिनमें मुख्य 25 लाख रुपए की चिरंजीवी योजना, 10 लाख का दुर्घटना बीमा, 500 रुपये में बीपीएल परिवार को सिलेंडर, खाद्य सुरक्षा योजना के तहत पात्र व्यक्तियों को हर माह एक दाल चीनी चावल वगैरह की किट, स्कूल के अंदर विद्यार्थियों को 2 यूनिफॉर्म मुफ्त, स्कूल के अंदर बच्चों की फीस माफ़, अंग्रेजी स्कूलों के अंदर महात्मा गांधी अंग्रेजी स्कूलों के नाम पे हजारों स्कूल राजस्थान के अंदर कन्वर्ट किए। और इसी तरह से पशु बीमा की बात करें, हर क्षेत्र के अंदर, चाहे चिकित्सा की बात करें, शिक्षा की बात करें, युवाओं की बात करें, बेरोजगारी की बात करें, राजस्थान भारत में पहला राज्य है कांग्रेस के नेतृत्व में कि जिसने शहर के अंदर भी 125 दिन की नरेगा का जो है गारंटी दी है। 125 दिन की गारंटी दी है भारत के अंदर, राजस्थान पहला राज्य है। इसी तरह से चिरंजीवी योजना के लिए भारत में राजस्थान पहला राज्य है। कोरोना के अंदर माननीय अशोक जी गहलोत ने जो मैनेजमेंट किया, उसकी प्रशंसा माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को भी करनी पड़ी। तो जो जन कल्याणकारी योजनाएं राजस्थान में चल रही है, वो पिछले सत्तर साल के अंदर ऐसे ऐतिहासिक कार्य नहीं हुए जो अब इन पौने पाँच सालों में हुए। तो भाजपा उखला के जनाक्रोश यात्रा, कभी धर्म के नाम पे, अब परिवर्तन यात्रा, ये परिवर्तन यात्रा नहीं, ये धर्म यात्रा है। आप देख रहे हो कहाँ कहाँ से ये यात्राएं शुरू कर रहे हैं। मैं भी हिंदू हूँ, सनातन धर्म में मेरा विश्वास है, लेकिन जिस तरह से ये राजनीति के अंदर धर्म का घालमेल करके भोले भाले मतदाताओं को भ्रमित करने का प्रयास करती है, परिवर्तन, परिवर्तन किस बात का? परिवर्तन इस बात का कि अशोक जी गहलोत ने जो प-, 25 लाख की चिरंजीवी योजना शुरू की है, उसको बंद करके परिवर्तन करेंगे। परिवर्तन किस बात का? परिवर्तन इस बात का कि 500 रुपये में अशोक जी गहलोत जो बीपीएल को सिलेंडर दे रहे हैं वो बंद करके परिवर्तन करेंगे। परिवर्तन किस बात का? परिवर्तन इस बात का जो खाद्य सुरक्षा के अंदर पात्र व्यक्तियों को जो किट द-, दी जा रही है उसको बंद करके परिवर्तन करेंगे। परिवर्तन इस बात का कि विद्यार्थियों को जो निःशुल्क यूनिफॉर्म दी जा रही है उसको बंद करके परिवर्तन करेंगे। किस बात का परिवर्तन? आज राजस्थान के अंदर हर क्षेत्र में, चाहे किसानों की बात करें, चाहे मजदूर की बात करें, चाहे बेरोज-, बेरोजगारी की बात करें, हर क्षेत्र के अंदर अशोक जी गहलोत ने जो कार्य किए हैं, क्या उन कार्यों को, जन कल्याणकारी योजनाओं को बंद करके ये परिवर्तन करेंगे? बात तो बताएं किस बात का परिवर्तन? परिवर्तन यात्रा इन्होंने नाम तो रख लिया, मेरे को इनकी, इनके एडवाइजर पे या जिन्होंने इनको नाम दिया उस पे हंसी आती है कि आप बताओ तो सही किस बात का परिवर्तन करोगे? क्या ये योजनाएं बंद करके परिवर्तन करोगे? क्या जनता को बताओ या?
जी। दादरी जी, HANUMANGARH जिले में पाँच विधानसभा सीट हैं और जिसमें दो भाजपा के विधायक हैं और दो आप कांग्रेस के विधायक हैं और एक सीपीएम का है। तो इस बार क्या लगता है आपको भी क्या रहेगा?
इस दफ़ा जैसा मैंने अभी आपको बताया कि पिछले पौने पाँच साल के अंदर राजस्थान के अंदर कांग्रेस की सरकार ने माननीय अशोक जी गहलोत के नेतृत्व में जो ऐतिहासिक कार्य किए हैं, आज आप गांव के अंदर खुद आप मीडिया के साथी हो, आप भी उसमें थोड़ा सर्वे करो कि गरीब आदमियों के लिए, मध्यम वर्ग के लिए जो कार्य किए हैं अशोक जी गहलोत ने, जनता मन बना चुकी है कि राजस्थान के अंदर कांग्रेस की सरकार रिपीट होगी और HANUMANGARH जिले की पांचों सीट कांग्रेस पार्टी निश्चित रूप से विजयी होगी।
दादरी जी, आप ये कह रहे हैं कि जो है पांचों सीटें रिपीट होंगी, जो लेकिन HANUMANGARH जिला मुख्यालय या HANUMANGARH विधानसभा की बात करें तो यहाँ जो है एक बार भाजपा एक बार कांग्रेस, और यहाँ के जो नेता हैं वो प्रचार भी इस तरह से करते हैं कि जो है यहाँ जो रड़क के वोट मिलते हैं, तो अभी जो मौजूदा विधायक कांग्रेस से हैं तो अगली बारी अब उनके अनुसार भाजपा की है, क्या कहेंगे यहाँ पे जो जो HANUMANGARH विधानसभा की बात है?
इस दफ़ा ये परिपाटी बदलेगी, क्योंकि पिछले चुनाव में क्या परिस्थितियाँ रही क्या नहीं रही उनमें हम नहीं जाना चाहते, लेकिन इस दफ़ा माननीय मुख्यमंत्री अशोक जी गहलोत के जो नेतृत्व में हर क्षेत्र में जो काम किए हैं उन कामों को देखते हुए और जो विधायक जी के नेतृत्व में जो काम हुए हैं, चाहे मेडिकल कॉलेज की बात करें, चाहे इंग्लिश मीडियम स्कूल की बात करें, कृषि कॉलेज की बात करें, पॉलिटेक्निक कॉलेज की बात करें, तो जो ऐतिहासिक कार्य किए हुए हैं उन कार्यों को देखते हुए HANUMANGARH की जनता भी इस दफ़ा मन बना चुकी है कि कांग्रेस के विधायक को हम जिताएंगे और ये परिपाटी जो एक बार BJP एक बार कांग्रेस, उस परिपाटी को बदलेंगे।
हाँ बिल्कुल दादरी जी, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जो HANUMANGARH आए थे और उन्होंने एक घोषणा की थी हनु, HANUMANGARH में स्पिनिंग मिल की, बहुत बड़ा मुद्दा है, हज़ारों जो है उसमें जो लोग बेरोजगार हुए थे, लेकिन अशोक गहलोत ने घोषणा की है, लेकिन अभी तक कोई प्रोसेस नहीं हुआ स्पिनिंग मिल को लेकर।
देखो, ये स्पिनिंग मिल भाजपा के टाइम बंद हुई थी, आपको भी पता है। तब ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट है कि किसी भी चीज़ को बड़े प्रोजेक्ट में देखो प्रक्रिया में टाइम लगता है और ये प्रक्रिया चल रही है और निश्चित रूप से अशोक जी गहलोत के नेतृत्व में स्पिनिंग मिल निश्चित रूप से प्रारंभ होगी, निश्चित रूप से प्रारंभ होगी, मैं ये आपको कहना चाहूँगा।
बिल्कुल बिल्कुल। अभी आपके जो यहाँ वंशवाद को लेकर एक HANUMANGARH के सभापति गणेश राज बंसल जो प्रचार कर रहे हैं, वंशवाद को लेकर के जो उनके बाद जो है उनके बेटे चुनाव लड़ रहे हैं, वंशवाद पे आप क्या कहना चाहेंगे?
मैंने आप जैसा ये कोई स्टेटमेंट बता रहे हो, मैंने कोई स्टेटमेंट ऐसा नहीं सुना, ना ही मेरे ये संज्ञान में है। और आप गणेश राज जी की बात करें तो आप उनसे ये क्वेश्चन उनसे ही पहुंचे तो बेहतर रहेगा, इस पर मेरे को कोई टिप्पणी नहीं करनी, क्योंकि आप गणेश राज जी के बारे में मेरे से पूछ रहे हो, ये बात आपको चेयरमैन साहब से पूछनी चाहिए। और मैंने ऐसी कोई जो आप बता रहे हो ऐसी टिप्पणी कोई गणेश राज जी के द्वारा की हुई मेरे संज्ञान में नहीं है।
जी हाँ, तो ये थे HANUMANGARH के कांग्रेस के जिलाध्यक्ष सुरेंद्र दादरी।